नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में गुलाब की Bud grafting पर बात करेंगे। इससे पहले मैंने आपके साथ गुलाब की भी ग्राफ्टिंग की वीडियो शेयर की थी। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, एक बार ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, गुलाब की graftingtechnique में जो टेक्निक सबसे ज़्यादा चलन में रहता है वो है Bud grafting technique, यानी गुलाब की बडिंग, जिसमें दो मेथड का प्रयोग किया जाता है। पहला आई बडिंग और दूसरा T budding. इस वीडियो में हम लोग T budding मेथड को जानेंगे। दोनों ही मेथड में गुलाब की जंगली वाली यानी वाइल्ड रोज वेराइटी के रूट स्टॉक में इंग्लिश गुलाब के पौधे से अपनी मनपसंद बड लेकर उसमें इंसर्ट की जाती है, ग्राफ्टिंग की जाती है। सबसे पहले आप कुछ इस तरह से जंगली गुलाब के स्टॉक में लगभग 8 से 10 सेंटीमीटर की ऊंचाई पर टी शेप में कट लगा लें। ग्राफ्टिंग में 100% सक्सेसफुल रिजल्ट पाने के लिए आप हमेशा नए ब्लेड यूज में लें या पुराने ब्लेड को हाइड्रोजन पेरोक्साइड से स्टेरिलाइज कर लें। इससे फंगस लगने का डर नहीं रहेगा। रूट स्टॉक में टी कट लगाने के बाद ही आप अपनी मनपसंद वैरायटी के गुलाब के पौधे से बड, यानी जिसे हम आँख भी कहते हैं, उसे चूज़ करें। अगर आप पहले ही बड लेकर grafting process स्टार्ट करेंगे तो हो सकता है कि बड सूखने लग जाएगा या फिर उसकी नमी कुछ हद तक ख़त्म हो जाएगी। ऐसा होने पर ग्राफ्टिंग के फेल होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। इसके अलावा ग्राफ्टिंग के फेल होने में मौसम व तापमान का भी अहम रोल रहता है। अगर आप ग्राफ्टिंग सही तरीके से कर भी लेते हैं और मौसम आप गलत चूज़ करते हैं तब भी ग्राफ्टिंग आपकी फेल हो जाएगी, क्योंकि जैसा कि हम सभी जानते हैं कि गुलाब की ग्राफ्टिंग के लिए सबसे अनुकूल मौसम विंटर सीजन का रहता है। इस मौसम में हमें गुलाब की ग्राफ्टिंग में सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल रिजल्ट मिलता है। इसके अलावा आप गुलाब की ग्राफ्टिंग को स्प्रिंग सीजन में भी ट्राई कर सकते हैं। मैंने भी यह ग्राफ्टिंग स्प्रिंग सीजन में ही की है। बड के सिलेक्शन में आप ऐसे बड को लें जिसमें नए उभार हों, जैसा कि आपने इस वीडियो में देखा है। ऐसे बड को ग्राफ्ट करने पर उसमें न्यू ग्रोथ जल्दी स्टार्ट होती है, यानी हमारी ग्राफ्टिंग सक्सेस जल्दी होती है। बड को लेने के बाद बड के पीछे तरफ वुड की जो परत होती है उसे भी आप हटा लें। अगर नहीं भी हटाते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं होगी, फिर भी बेस्ट और जल्दी रिजल्ट के लिए आप वुड वाले पार्ट को हटा ही लें। इसके बाद बड को जंगली रोज़ के स्टॉक में हमने जो टी शेप में कट लगाकर उसे लूज किया है उसमें बड को इंसर्ट कर देना है। इंसर्ट करने के बाद के प्रोसेस में आपको इसे बड के ऊपर और नीचे अच्छे से एयर टाइट लपेट कर बांध देना है। अच्छे से टाइट बांधने पर ही बड का बार्क वाला पार्ट स्टोक के कैम्बियम में अच्छे से चिपक जाएगा और ग्राफ्टिंग इजीली सक्सेस होगी। इसके अलावा टाइट बांधने पर बड में नमी भी बरकरार रहेगी, वो जल्दी नहीं सूखेगा और उसमें हवा भी इंटर नहीं करेगा। बांधने के लिए आप कोई भी नॉर्मल पन्नी ले सकते हैं जो स्ट्रेचेबल हो, उसमें लचीलापन हो।
ग्राफ्टिंग प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद आपको इसे प्लास्टिक से ढककर ऐसी जगह पर रखना है जहां पर धूप छन कर आए, यानी इसे डायरेक्ट सनलाइट से बचा कर रखना है। लेकिन आप इसे प्लास्टिक से टाइटली कवर ना करें। अगर ठंड ज़्यादा है तब तो टाइटली कवर करना ही पड़ेगा, जिससे प्लास्टिक के अंदर ह्यूमिडिटी यानी उमस क्रिएट हो सके, जिससे न्यू ग्रोथ में मदद मिल सकेगा। लेकिन अगर तापमान सामान्य है, यानी लगभग 25 से 30 डिग्री सेल्सियस से लेकर 33-34 डिग्री सेल्सियस के आसपास है, तो आप सिंपली मेरी तरह प्लास्टिक से कवर करके ढक दें। जड़ों में पानी आप ज़रूरत के हिसाब से डालें, टाइम टू टाइम देते रहें, ठीक वैसे ही जैसे हम अन्य प्लांट में देते हैं। दोस्तों, यह पहला अपडेट मैं आपसे 20 दिन का शेयर करने जा रहा हूँ। सबसे पहले मैं प्लास्टिक को रिमूव कर देता हूँ, फिर इसका अपडेट आपको दिखाऊंगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं बर्ड में न्यू ग्रोथ स्टार्ट हो चुकी है। अब इसे मैं फिर से सेम उसी तरह प्लास्टिक से कवर करके पार्शियल सनलाइट वाली जगह पर प्लेस कर दूंगा, जब तक इसमें पत्तियां अच्छे से डेवलप ना हो जाएं। लेकिन उसके बाद भी हमें इसे इतनी जल्दी फुल सनलाइट में नहीं रखना है। ग्राफ्टिंग के सक्सेस होने के लगभग दो महीने बाद ही इसे फुल सनलाइट में रखेंगे और इसकी जो ग्राफ्टेड वाली जो पॉलीथीन है उसे रिमूव करेंगे, जिससे इसके सक्सेस होने के बाद भी इसके सूखने का डर न रहे। गुलाब की ग्राफ्टिंग आप विंटर सीजन में ही करें, इसके अलावा स्प्रिंग सीजन में भी इसे आप ट्राई कर सकते हैं। दोस्तों, गुलाब की ग्राफ्टिंग में मौसम व तापमान और ग्राफ्टिंग करने का जो तरीका होता है, जो प्रोसेस होता है वो, यानी आपको गुलाब की ग्राफ्टिंग में इन मुख्य दो चीज़ों का ख़ास तौर से ध्यान रखना है। इससे आपकी ग्राफ्टिंग ईजिली सक्सेस हो जाएगी। यह वीडियो अगर आपको यूजफुल लगा हो तो वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा, इसे सिर्फ अपने तक ही सीमित मत रखिएगा। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर भी ज़रूर से क्लिक कर लें, ताकि मेरी आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक टाइम टू टाइम पहुंचता रहे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।